D D C election में आज वोटिंग का आखिरी दिन है। फिरोज शाह कोटला में मैं इस समय उस शख्स के साथ खड़ा हूं जिसने D D C A में रिफॉर्म्स और घपलों को लेकर सबसे लंबी लड़ाई लड़ी है। भारत के पूर्व क्रिकेटर kirti azad मेरे साथ मौजूद हैं। कीर्ति भाई, अभी अभी आप वोट डालकर आए हैं। एक तरफ खुशी होगी कि फाइनली इलेक्शंस हो रहे हैं, लेकिन साथ ही साथ ये भी है कि जो कैंडिडेट इलेक्ट होगा वो कितना यहाँ पर सुधार कर पाएगा, क्योंकि आपने बहुत लंबी जंग लड़ी है, लड़ते आ रहे हैं, लेकिन क्या फाइनली सुधार होंगे यहाँ?
देखिए, सबसे पहले तो मैं लोधा कमेटी और सुप्रीम कोर्ट का धन्यवाद करूंगा कि उन्होंने रिकमेंडेशंस को माना। लेकिन खुशी की बात है, प्रॉक्सी तो ख़त्म हुए, लेकिन प्रॉक्सी कैंडिडेट्स हैं, तो शायद उसके बारे में विचार नहीं किया जा सका। दूसरी बात, तीनों ग्रुप्स ने कहा कि D D C में करप्शन था, तो ये मेरी बात को सही ठहराता है जो मैं इतने सालों से कहता रहा हूं कि D D C A में करप्शन होता रहा है, क्योंकि हर एक ग्रुप ने, जो तीन ग्रुप लड़ रहे हैं, उन सबों ने कहा कि यह तीनों ग्रुप्स ने कहा कि यहाँ पे भ्रष्टाचार हो रहा था और हम करप्शन के खिलाफ लड़ाई लड़ेंगे। तो अब किस बात की देरी है इन्वेस्टिगेटिंग एजेंसीज को कि देखने के लिए जो चार सौ करोड़ का घपला हुआ उसका पैसा कैसे वापस आएगा। रही जहाँ तक बात वोटिंग की, तो बहुत खुशी की बात है। I think justice justice Vikramjit Sen, उससे पहले जस्टिस मुदगिल, मैं इन सबों का धन्यवाद करना चाहूँगा कि उन्होंने पिछले चार सालों में जो स्ट्रीमलाइन किया है D D C A को, और जिस प्रकार से रेजोल्यूशंस पास हुए हैं, अकाउंट सही हुए हैं, कोई हेरा फेरी इनके समय में नहीं हुई है। मैं सिर्फ आशा करता हूं कि उनके जो अच्छे किए गए काम हैं, जो अगली टीम आएगी वह किसी प्रकार से भ्रष्टाचार न करे और यह जान ले कि मैं खड़ा हूं, मैं फिर इनका कांड करूंगा अगर इनमें से एक लोग किसी ने भी एक रुपए भी हेरा फेरी करने का कोशिश किया तो।
प्रॉक्सी कैंडिडेट्स की आपने बात करी है, बहुत अहम मुद्दा था। आपको लगता है कि इतना बड़ा मुद्दा, अगर ये फ़ायदा क्या हुआ है इसका कि आप किसी की वाइफ खड़ी हो गई, किसी का भाई खड़ा हो गया, किसी का भतीजा खड़ा हो गया,
या फिर कोई किसी का साथी खड़ा हो गया, ये भी तो कहा जा सकता है।
हाँ,
यहाँ पे लोग कह सकते हैं कि मदनलाल हमारे साथी हैं, बट हैं तो खिलाड़ी। मैं यहाँ इस वक्त कुछ नहीं कह सकता हूँ, लेकिन अगर कोई खड़ा है तो दो जेन्युइन क्रिकेटर्स खड़े हैं, मदनलाल खड़े हैं, सुरेंद्र खन्ना खड़े हैं। तो अब यह तो लोगों को सोचना होगा कि वो क्या चाहते हैं। लोगों का बहुत इंटरेस्ट है कि वो D D C आए। मुझे समझ नहीं आता कि वकीलों को क्या इंटरेस्ट है या बिजनेसमैन को क्या इंटरेस्ट है कि वो D D C A में आना चाहते हैं। क्या बात है, पिछले चार सालों से दो सौ करोड़ रुपए जो D D C A में नहीं आए हैं, क्या उसके ऊपर आंख लगी है? क्योंकि अब तक हमने ये देखा है कि करोड़ों रुपए खर्च किए गए इस election कैंपेन में। यह तो हमारे election से भी ज़्यादा महंगा हो गया।
हाँ,
हमारे में तो लिमिट है चालीस लाख की, यहाँ तो कोई लिमिट ही नहीं थी। यहाँ तो अदनान सामी का कॉन्सर्ट हो रहा है, five star hotels five star hotels में शराब और कबाब और शबाब, खिलाए जा रहे हैं, टेलीविजन पर प्रचार चल रहा है, तो इन सबों का तो खर्चा कहीं ना कहीं से निकालने का प्रयास करेंगे ये।
रोज पार्टीज हो रही हैं,
तो यह यह समझ लें कि अगर यहाँ एक पैसे को हाथ लगाया cricket के तो इनकी खैर नहीं।
आप तो चलिए अपने पुराने जो साथी क्रिकेटर्स हैं उनको सपोर्ट कर रहे हैं, लेकिन यहाँ पर जो अभी मौजूदा क्रिकेटर्स हैं वो तो दूसरी जगह सपोर्ट कर रहे हैं। वो कह रहे हैं कि जो पूर्व क्रिकेटर हैं उनको सपोर्ट करने का कोई फ़ायदा ही नहीं।
देखिए देखिए ऐसा देखिए ऐसा है, जो क्रिकेटर्स जो अपनी औकात पर नहीं बन सके उन्हीं को आप समझ सकते हैं कि दाएं या बाएं कूदेंगे। ऐसे सब सब ऐसे मिजाज के लोग सब जगह होते हैं, केवल क्रिकेटरों में ही नहीं होते। इस मिजाज के लोग आपको सब जगह मिलेंगे। तो मैं उन सबों को अपनी ओर से शुभकामनाएं देता हूं। लेकिन जो लोग मर्द हैं और जो लोग जानते हैं क्या सही है और क्या गलत, वो सही चलते हैं। अन्यथा तो पार्टियां खिलाने वाले बड़े मिलते हैं, पासेस देने के लालच देने वाले बड़े मिलते हैं। हमको cricket अच्छी चाहिए, सुधार चाहिए, भ्रष्टाचार नहीं चाहिए।
चार दिनों की वोटिंग का क्या मतलब? ये तो बड़े बड़े स्टेट में एक दिन में election हो जाता है, अगले दिन रिजल्ट भी आ जाएंगे।
बिल्कुल मुझे इसी चीज़ का संशय है, क्योंकि जिस प्रकार से देखा गया कि कैंडिडेट्स जाकर अंदर बैठ गए, पुलिस ने मदद की लोगों को एन डी एम सी में वोट डलवाने के लिए। अब किसकी सरकार है, कौन लेकर आया, उसने क्या किया, ये तो बाद में ही पता लगेगा। लेकिन इतना अवश्य है कि चार दिन का चुनाव नहीं होना चाहिए था। और जो बैठे थे election ऑफिसर मिस्टर मेहता, उनको मैंने लिख करके भेजा था और यह भी कहा था कि यदि करें तो उसको DDCA में करें, चार दिन यहाँ लगातार रखिए। अगर आप ए जी एम यहाँ कर सकते हैं, फाइनल डे पर आप यहाँ कर सकते हैं, तो यदि आपको चार दिन करना ही है तो आप DDCA में करो, DDCA से बाहर क्यों करो?
चलिए आखिरी सवाल, क्योंकि आपको जाना है। चार इलेक्शंस हो गए, चलिए जैसा भी है रिजल्ट दो तारीख को आएगा। तीन चीज़ें जो आपको लगता है कि इमीडिएटली ज़रूरत है यहाँ पर करने की, जैसे जो भी नया कैंडिडेट आएगा, जो भी नई पार्टी आएगी, जो भी नई मैनेजमेंट आएगी,
सबसे पहली बात कि यह cricket एसोसिएशन है। cricket एसोसिएशन के अंदर cricket और उसकी प्लेइंग कंडीशंस दुरुस्त होनी चाहिए। दूसरा, सिलेक्शन पैनल वह किसी के दबाव पे नहीं बनना चाहिए, उसमें अच्छे इंटरनेशनल खिलाड़ी जितने भी हैं उनको आना चाहिए। तीसरा कि भ्रष्टाचार यहाँ नहीं होना चाहिए। उसके रोक के लिए ऑम्बुड्समैन के लिए ऑलरेडी यहाँ पर एक रेजोल्यूशन आया था दुरेश साहब का, मैंने उसको हाँ किया है, इसलिए ऑम्बुड्समैन आएंगे तो यहाँ नहीं होगा। तो cricket को देखते हुए cricket इंफ्रास्ट्रक्चर ठीक की जाए, सेलेक्टर्स बढ़िया होनी चाहिए और खेलने के लिए जो क्लब्स हैं उनको पूरे फैसिलिटीज मिलनी चाहिए।
और पैसा रिकवरी जो पहले घपले हुए हैं जो।
वो घपले में है उसके ऊपर तो इनको ऑब्वियसली जाना चाहिए, इन्वेस्टिगेटिंग एजेंसीज को कहना चाहिए कि चार सौ करोड़ का जो घपला किया गया है वह कंपनी एक्ट के अंतर्गत तो करोड़ों रुपए का घपला किया और हजारों की कंपाउंडिंग करके बाहर आ गए। मतलब इसको कहते हैं लीगलाइज्ड करप्शन।
हमारा ये कहना होगा कि आपने उसको सिविल में तो देख लिया, आप क्रिमिनल एस्पेक्ट देख के भी चार सौ करोड़ रुपए कैसे इन भ्रष्टाचारियों से रियलाइज किए जाएं ये देखना होगा। ऐसे बहुत सारे भ्रष्टाचारियों के रिश्तेदार भी इस चुनाव में उतरे हुए हैं और उस पैनल के साथ उतरे हुए हैं जो पिछला पैनल अरुण जेटली के साथ भ्रष्टाचारियों का था।
चलिए कीर्ति जी, आज तक से बात करने के लिए बहुत बहुत शुक्रिया आपका।